कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में एक 31 वर्षीय ट्रेनी डॉक्टर के साथ क्रूर बलात्कार और हत्या के आरोपी संजय रॉय को लेकर कई खुलासे हो रहे हैं। केस की जांच कर रहे सीबीआई ने मनोविश्लेषणात्मक प्रोफाइल कराई, जिसके रिपोर्ट चौंकाने वाले सामने आए। सीबीआई सूत्रों ने कहा है कि आरोपी संजय रॉय एक सेक्सुअल परवर्ट यानी कि यौन विकृत है। साइको एनालिस्टिक के बाद सीबीआई ने कहा है कि ऐसा लगता है कि संजय रॉय के अंदर एक जानवर छिपा है, वो एक पशु प्रवृत्ति वाला शख्स है। हालांकि देखने में वो एक साधारण व्यक्तित्व वाला व्यक्ति लगता है, लेकिन ऐसा है नहीं। सीबीआई ने 13 अगस्त को कोलकाता हाई कोर्ट के आदेश के बाद लिस्ट से जांच करने के लिए पुलिस से जांच करने के लिए थी। सीबीआई ने संजय रॉय को साइकोमेट्रिक टेस्ट के लिए भेजा था। इस मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने आज सीबीआई की अपनी शुरुआती जांच पेश कर सकती है। सीबीआई सूत्रों ने यह भी कहा है कि उसको अपने एक किए का कोई पछतावा नहीं है। 33 वर्षीय आरोपी संजय रॉय की rg kar medical college और अस्पताल तक आसान पहुंच थी। उसने अपने मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के दौरान दिल दहला देने वाले अपराध को कबूल किया। परीक्षण करने वाले विशेषज्ञों ने महसूस किया कि संजय रॉय पशु जैसी प्रवृत्ति वाला सेक्सुअल परवर्ट है। संजय रॉय पूछताछ के दौरान कोई दुख या पछतावा उसने नहीं दिखाया है। मनोविश्लेषकों की टीम ने जब संजय रॉय से घटना वाले दिन के बारे में पूछा तो उसने बिना किसी डर के सारी वारदात बताई। 31 वर्षीय डॉक्टर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कहा गया है कि उसकी मौत मुख्य रूप से गला घोटने के कारण हुई थी। इसमें कहा गया है कि डॉक्टर के गालों, होठों, नाक, गर्दन, हाथ और घुटनों पर खरोंच के निशान थे। उसके प्राइवेट पार्ट में जबरदस्ती करने के भी सबूत मिले हैं। पीड़िता के परिवार और विशेषज्ञों के एक वर्ग ने मीडिया रिपोर्ट को बताया कि उन्हें कई लोगों की संलिप्तता का संदेह है। हालांकि जांचकर्ताओं ने अभी तक इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। जूनियर डॉक्टर का रेप हुआ था या गैंग रेप, इस सवाल का जवाब अब तक नहीं मिल पाया है।